सभी दोस्तों को जय हिंद। तो दोस्तों सभी लोगों ने थंबनेल देख लिया, थंबनेल देख करके समझ में आ गया होगा कि हम आज टॉपिक जो है हमारा मैथ्स का एक class 1 है और इसमें हम दोस्तों टोटल 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जो कि army agniveer exam के लिए जो आने वाले 2024 में भर्ती है, जो कि नवंबर में जिसके जो है फॉर्म निकाल निकाले जाने की आशंका है। तो दोस्तों ये जो है आपके 2024 में इसकी एग्ज़ाम तो होंगी ही होंगी। तो इससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ यहाँ पर। और टोटल दोस्तों मैं यहाँ पर 15 क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, जैसा कि आपके सिलेबस में रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक एक क्वेश्चन को हम डीपली से दोस्तों पढ़ेंगे। उससे पहले आपके लिए एक मोटिवेशन, इस मोटिवेशन को ध्यान से पढ़िएगा, सुनिएगा और उसके बाद जो है हम एक एक क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो मोटिवेशन ये है कि परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, कि परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, धरती पर बैठकर क्या आसमान देखता देखता है, मिले है पंख तो उड़ान भर, ए परिंदे तुझे ये सारा जहाँ देखता है। तो सबसे पहली बात, आज हम पहले क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने इस प्रकार से है। मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे फ़ॉन्ट्स में यहाँ पर क्वेश्चनों को लिखा है ताकि इधर में आपका सॉल्यूशन यहाँ पर दिख सके। और रही बात दोस्तों, ये सारे क्वेश्चनों का एक जो मैं अच्छे तरीके से सॉल्यूशन अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। तो दोस्तों सॉल्यूशन वाली आप, आपको अगर से नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप उससे जुड़ जाइएगा। वहाँ पर आपको दोस्तों इसकी जो है सॉल्यूशन वाली जो है नोट्स भी मेरी हैंड राइटिंग की नोट्स आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है जो कि अग्निवीर के हिसाब से दोस्तों army agniveer में जिस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में, उसके आधार पर मैंने यहाँ पर इन्हें समा सम्मिलित किया है। तो पहला क्वेश्चन है कि 12, 15, 18 और 21 इसका एचसीएफ क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहली बात तो ये बता दूं कि एलसीएम क्या होता है। तो एलसीएम आपका क्या होता है दोस्तों, एलसीएम आपका होता है लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, और दोस्तों इसको बोलते हैं एचसीएफ को हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो दोस्तों एलसीएम आपका क्या होता है, एलसीएम मैं आपको बता दूं, अगर से कोई भी संख्या दी है तो उसमें जो सबसे बड़ी संख्या होती है उससे बड़ा जो मान होता है वो एलसीएम होता है। और एलसीएम का एक की पॉइंट ये है कि एलसीएम दी गई सबसे बड़ी संख्या के बराबर भी हो सकता है या उससे बड़ा भी हो सकता है। लेकिन वहीं दोस्तों एचसीएफ जस्ट उसका उल्टा होता है। आपको एचसीएफ को पहचानना है कि एचसीएफ दी गई सबसे छोटी संख्या के बराबर होता है या उससे भी छोटा होता है, ये याद रखना चाहिए। यानी जो यहाँ का इसका आंसर हमें एक बात से तो समझ में आ गया कि इसमें सबसे छोटी संख्या 12 है, तो इसका एचसीएफ जो है 12 होगा या 12 से भी छोटा होगा। तो दोस्तों हम उससे पहले हम कुछ संख्याओं को नोटिस कर लेते हैं। कुछ संख्याओं को नोटिस इस प्रकार से करते हैं कि जो है ऐसा कौन सा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है जिससे ये सारी संख्याएं कट जाएंगी। तो देखते हैं यहाँ पर ये 12 है, ये 15 है, ये 18 है और ये दोस्तों 21 है। तो अगर से अपन ये तीन चारों संख्याओं को अगर से तीन से काट के देखें तो तीन चौ बारह ये कट जाता है, उसके बाद दोस्तों ये पंद्रह जो है आपका तीना पाँचे पंद्रह कट जाता है और ये तीन छक अठारह कट जाता है और ये तीना साते इक्कीस कट जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों तीन से पूरी संख्या कट जाती है, लेकिन यहीं पर अगर से देखा जाए दोस्तों तो ये जो है चार से नहीं कट सकती, आपका दो से दो से भी नहीं कट सकती, एक से तो कट सकती है, लेकिन आपको अपने को हाईएस्ट देखना है दोस्तों। तो हाईएस्ट यहाँ पर तीन है, मतलब तीन इसका एच सी एफ होगा। इसका मतलब ये सा, साबित सी बात है कि यहाँ पर ये डिस्कस हो गया कि जो एच सी एफ होता है वो दी गई सबसे छोटी संख्या के बराबर होता है या उससे भी छोटा होता है। तो यहाँ पर ये दोस्तों उससे भी छोटा है, यानी ऑप्शन नंबर तीन आपका आंसर आ गया। तो दोस्तों आप बस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको एक एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आएगा। और दोस्तों आपको समझ में नहीं भी आएगा तो दोस्तों आप वीडियो को फिर से जो है चालू करके देख लीजिएगा, आपको वहाँ पर समझ में आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि बारह लड़कों की औसत आयु दस साल है, तो उनमें से ग्यारह लड़कों की औसत आयु नौ साल है, तो बारहवें लड़के की औसत आयु हमें ज्ञात करना है। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो मैं आपको बता दूं इसका सिंपल सा फंडा है औसत आयु ज्ञात करने का। सबसे पहले तो ये दो लड़कों की अपन आयु को जो है मल्टीपल कर देंगे, तो बारह गुणित दस आपका कितना हो जाएगा दोस्तों, बारह गुणित दस आपका हो जाएगा एक सौ बीस। अब इसके बाद दोस्तों ये जो ग्यारह लड़के हैं, ग्यारह लड़के में की अपन औसत आयु कितना बोला गया है, यहाँ पे नौ वर्ष बोला गया है। तो दोस्तों अपन ग्यारह का गुना कर देंगे नौ में, तो ग्यारह नौ निन्यानवे हो गया दोस्तों। तो दोस्तों ग्यारह नौ निन्यानवे हो गया। तो हम अब इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, हमें जो है बारहवें लड़के की आयु निकालना है, बारहवें लड़के की। तो अपन क्या करेंगे दोस्तों, जो अपने पास बारह लड़के की आयु थी उसमें से अपन दोस्तों ये ग्यारह लड़के की आयु को घटा देंगे, तो अपना जो है बारहवीं लड़के की आयु हमारे पास ऑलरेडी आ जाएगी। तो ये दोस्तों बारह लड़के की आयु एक सौ बीस थी, उसमें से ग्यारह लड़के की आयु हमारी कितनी थी दोस्तों, निन्यानवे। तो निन्यानवे को अपन यहाँ से माइनस कर देंगे तो एक सौ बीस में से निन्यानवे गया तो कितना बच गया आपका टोटल इक्कीस। तो इक्कीस वर्ष आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहिए, आपको एक एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर समझ में आने वाला है। इसके बाद दोस्तों एक अपने पास ये है क्वेश्चन की अठारह हज़ार चार सौ चालीस रुपये का पंद्रह प्रतिशत वार्षिक पंद्रह प्रतिशत की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो साधारण ब्याज का सिंपल सा फॉर्मूला होता है मूलधन गुणित दर गुणित समय बटा सौ। तो यहाँ पर मूलधन दोस्तों आपका अठारह हज़ार चार सौ चालीस है, दर कितनी आपकी पंद्रह प्रतिशत है, समय कितना आपका चार वर्ष है और बटे में दोस्तों आपका सौ की सौ। तो दोस्तों इसको अपन डायरेक्टली सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सॉल्व करने के बाद आपका जो है करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, ग्यारह हज़ार चौंसठ। तो ग्यारह हज़ार चौंसठ यहाँ पर आंसर आ जाएगा। इसको सॉल्व करने के बाद ये जीरो से जीरो कट जाएगा, दो पंचे दस कट जाएगा और दो दूनी चार कट जाएगा। इसी प्रकार ये पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा और इसका गुना कर देंगे इसमें अठारह चौवालीस में तो आपका ग्यारह हज़ार चौंसठ आंसर आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों साधारण बैच में सिर्फ सब सिर्फ आपको यहाँ पर फॉर्मूले में आपका आपको जो है मान रखना है, हो गया। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि एक कैंटीन में एक सप्ताह के लिए 28 दर्जन केलों की आवश्यकता है, तो सैंतालीस दिनों के लिए कितने केलों की आवश्यकता होगी? तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर सिंपल सा इसका फंडा बता दूँ इस क्वेश्चन का। तो दोस्तों इसमें आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस ये पता होना चाहिए दोस्तों कि जो है एक दर्जन केले में एक दर्जन में कितने केले होते हैं, तो सभी लोग जानते हैं बारह केले होते हैं। और यहाँ पर बात की गई है एक सप्ताह में दोस्तों कितने केलों की, एक सप्ताह में बात की गई है अट्ठाईस दर्जन केलों की। तो आपको ये याद रखना है कि सात एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, तो सात में अपन चार का गुना करेंगे तो सात चौ अट्ठाईस हो जाएगा दोस्तों। उसी प्रकार दोस्तों आपको मैं बता दूं कि हम जो है यहाँ पर हमारे पास बोला गया है कि सैंतालीस जो अपने पास क्या है, सैंतालीस दोस्तों टोटल कितने हैं, दिन है। अब दोस्तों हमारे पास कुल सैंतालीस दिन है, तो हमने जिस प्रकार दोस्तों सात में चार का गुना किया था उसी प्रकार हम सैंतालीस में भी चार का गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, चार सात अट्ठाईस के आठ, हाथ की दो, और दोस्तों चार चौ सोलह और दो अठारह। अब दोस्तों ये हमारे पास एक सौ अट्ठासी दर्जन केले हो गए। अब दोस्तों सभी लोग जानते हैं कि एक सौ अट्ठासी दर्जन केले तो है। अब इसमें दोस्तों अपन एक के एक के दर्जन में कितने होते हैं, बारह केले होते हैं। तो अपन एक सौ अट्ठासी में दोस्तों कितने का गुना कर देंगे, एक सौ अट्ठासी में गुना कर देंगे बारह का, तो आपका टोटल हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कितना, आपका टोटल हो जाएगा बाईस सौ छप्पन। तो बाईस सौ छप्पन यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। अब इसके बाद दोस्तों पांचवा प्रश्न ये है कि इक्कीस सौ संतानवे का घनमूल क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जिस तेरह गुणित तेरह गुणित तेरह, घनमूल का मतलब होता है तीन बार दोस्तों, घनमूल का मतलब तीन बार और वर्ग का मतलब वर्गमूल का मतलब दो बार। तो यहाँ पर तीन बार करेंगे तो तेरह तेरह एक सौ उनसत्तर होता है और एक सौ उनसत्तर का गुना तेरह में कर दो तो दोस्तों आपका इक्कीस सौ संतानवे होता है, है ना। तो ये दोस्तों कितने का जो है आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा आंसर, यहाँ पर दोस्तों आपका यहाँ पर सॉरी यहाँ पर तेरह आंसर हो जाएगा, ये यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है क्वेश्चन के आंसर लिखने में, तो तेरह आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि एक आयताकार क्षेत्र की लंबाई तीस मीटर और चौड़ाई जो है बीस मीटर है, तो उसका परिमाप क्या होगा। तो दोस्तों सभी लोग जानते हैं कि आयत का परिमाप क्या होता है। आयत का परिमाप आपका होता है दोस्तों दो गुणित लंबाई धन चौड़ाई। तो दोस्तों सभी लोग को यहाँ पर अपना सिंपल से इसमें जो है यहाँ पर आपको पुट करना है वैल्यू को, तो दो गुणित लंबाई कितनी होगी दोस्तों आपकी बीस प्लस चौड़ाई कितनी होगी दोस्तों तीस। तो दोस्तों ये टोटल कितना हो जाएगा पचास, और पचास गुणित दो कितना हो जाएगा सौ, तो आपका ये सौ मीटर करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि एक गोले की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो इसमें आपने सिंपल से आपने जो है मान रखना है, तो ये फोर का दोस्तों आपका ये फोर हो जाएगा, पाई का मान हमें बाईस बटे सात रखना है जब सभी लोग जानते हैं, और आर का स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर, सात का स्क्वायर कितना हो जाता है दोस्तों उनपचास।
उनपचास। तो ये हो गया अपना कितना दोस्तों, ये हो जाएगा हमारा चार गुणित बाईस बटा सात गुणित उनपचास। तो ये सात ही सात ही उनपचास हो गया दोस्तों। और ये बाईस चौ बाईस चौ कितना हो गया अट्ठासी, और अट्ठासी में अपन गुना कर देंगे सात का, तो आपका आंसर आ जाएगा छः सौ सोलह सेंटीमीटर का वर्ग। ये सात को सात क्वेश्चन हमारे करेक्ट हो गए यहाँ पर। इसके बाद आठवां क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपन कि आठ, दस, पंद्रह, सोलह और बीस का एलसीएम क्या होगा। तो दोस्तों मैंने आपको इससे पहले बताया था कि जो एचसीएफ होता है वो दी हुई सबसे छोटी संख्या के बराबर होता है या उससे भी छोटा होता है। लेकिन दोस्तों एलसीएम जस्ट उसका उल्टा होता है, एलसीएम दी हुई सबसे बड़ी संख्या के बराबर होता है या फिर उससे भी बड़ा होता है। तो दोस्तों यहाँ पर दी गई बड़ी संख्या कौन सी है, बीस है, तो एलसीएम आपका या तो बीस होगा या फिर उससे भी बड़ा होगा। तो दोस्तों यहाँ पर पहली बात बीस तो दिया ही नहीं है, इसका मतलब ये तो होगा नहीं, तो ये दोस्तों इससे बड़ा होगा। तो अब रही बात दोस्तों इसके दो आपके नियम है निकालने के एलसीएम। पहला तो दोस्तों एक हथगढ़ जुगाड़ है, जिसमें हथगढ़ जुगाड़ किस प्रकार से आपका, इसमें आपको कुछ नहीं करना होता है, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपको इसमें ये सभी ने आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ऐसा इसका एक एलसीएम इस प्रकार से निकाला जाता है, जैसे आठ, दस, पंद्रह, सोलह और ये बीस हो गया। तो इसको दोस्तों यहाँ से जैसे दो से भाग दे करके निकाल लिया जाता है, दो चौ आठ, दो आठ ही सोलह। लेकिन ये दोस्तों और जितना भी आता है और उसको उसमें आपस में इनका मल्टीपल कर दिया जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ा अलग टेक्निक से इसे निकालेंगे, तो अलग टेक्निक से जो कि जिसमें कम समय लगे, तो वो टेक्निक आप ज़रूर देखिएगा। तो टेक्निक इस प्रकार से है दोस्तों, <coughs> सॉरी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टेक्निक किस प्रकार से है। तो इस टेक्निक में आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले दोस्तों क्या करना है आपको, सबसे पहले दोस्तों आपको आपका आठ और जो है दस का आपको एलसीएम लेना है। तो आठ और दस का एलसीएम सिंपल से सभी लोग जानते हैं कि चालीस होता है। अब चालीस आपका आठ और दस का एलसीएम हो जाता है। और उसी प्रकार दोस्तों आपका यहाँ पर पंद्रह और सोलह का एलसीएम आप देख सकते हैं कितना होता है, पंद्रह और सोलह का आपका एलसीएम हो जाता है दोस्तों दो सौ चालीस। अब रही बात, सभी लोग जानते हैं कि 240 एकम कितना होता है, 240 होता है। और चालीस, चालीस में अपन कितने का गुना करेंगे तो 240 होएगा, तो दोस्तों छः का गुना करेंगे तब ये 240 होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों इसका भी 240 हो गया और इसका भी 240, तो आपका करेक्ट आंसर 240 होगा। तो दोस्तों ये शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्ट ट्रिक है। अगर से आपके पास ये शॉर्ट ट्रिक आपको नहीं आजमानी है तो आप दोस्तों जो है वो लॉन्ग ट्रिक वाली से भी निकाल सकते हैं एलसीएम, मतलब लॉन्ग ट्रिक, ट्रिक किस प्रकार से। तो दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपल से आठ, दस, पंद्रह, सोलह और बीस को लिख लेना है और सभी को जो है जिस संख्या से उसमें भाग जाता है उससे काट लेना है और सभी जो संख्या से अपन भाग दे रहे हैं सभी को गुना करके आंसर आपको डायरेक्टली मिल जाएगा दोस्तों। अब इसके बाद चलते हैं दोस्तों, इसके बाद आ गए हम दोस्तों नब्बे प्रश्न पर। नब्बे प्रश्न में दोस्तों यहाँ पर टोटल आपको यहाँ पर बोला गया है कि किन्हीं संख्याओं का योग जो है पच्चीस है और उनका अंतर तेरह है, तो वो दोनों संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो सभी लोग हम उन्हें एक्स और वाई मान लेंगे, माना दो संख्याओं का योग जो है कितना है दोस्तों, पच्चीस है। और इसके साथ दोस्तों उनका अंतर हम मान लेते हैं दोस्तों x माइनस वाई है, मान के चलिए उनका अंतर कितना है तेरह। तो दोस्तों यहाँ से ये y से y cut जाएगा यहाँ पर, और दोस्तों ये x और x कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। और ये 25 में से 13 माइनस हो गया तो कितना बच गया दोस्तों, 25 में से 13 माइनस हो गया तो बच गया 12। यानी कितना आ रहा है हमारा दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर हमारा आ रहा है दो एक्स बराबर बारह, मतलब एक्स बराबर बारह अपॉन सिक्स, मतलब दोस्तों छः दूनी बारह, तो अपना एक्स का छः दूनी अपना क्या हो गया दोस्तों, ये बारह हो गया टोटल। सॉरी दोस्तों यहाँ पर ये दो आपका नीचे आ जाएगा तो ये दो इच्छक बारह हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका x बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब अपन x का वैल्यू दोस्तों समीकरण एक में रख देंगे तो हमारा समीकरण एक क्या था, x plus Y बराबर पच्चीस था। तो दोस्तों x plus Y बराबर पच्चीस, तो यहाँ पर अपन जो है अपना x का वैल्यू क्या आया था, तो x का वैल्यू आया था हमारा दोस्तों छः प्लस y बराबर पच्चीस। तो दोस्तों अपन यहाँ पर y को इधर ही रखेंगे और ये छः का इधर प्लस में तो ये माइनस में चले जाएगा, तो पच्चीस में से छः गया तो कितना बच जाएगा दोस्तों उन्नीस। तो उन्नीस यहाँ पर दोस्तों बच जाएगा तो अपना आंसर आ जाएगा उन्नीस और छः, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद दोस्तों अपना लास्ट क्वेश्चन, तो दोस्तों ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है जिसमें बोला गया है कि एक गांव में पुरुष और महिलाओं का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, अगर गांव में आठ सौ पुरुष है तो महिलाओं की संख्या ज्ञात करो। तो पहली बात तो दोस्तों ये अनुपात लिख लो सबसे पहले पाँच अनुपात तीन। तो दोस्तों दोस्तों आप पाँच में अगर से 160 का गुना करते हैं तो यहाँ पर आ जाता है दोस्तों आपका कितना 800। और प्रश्न में भी बोला गया है कि पुरुष की संख्या 800 है तो महिलाओं की संख्या ज्ञात करो। तो दोस्तों जब हम पाँच में 160 का गुना कर रहे हैं तो हम तीन में भी 160 का गुना करके देखेंगे। तो तीन में अगर से 160 का गुना करते हैं तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, शून्य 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 और सोलह अड़तालीस, चार सौ अस्सी। तो मतलब आपका यहाँ पर चार सौ अस्सी option number A correct answer होगा। तो दोस्तों ये दस क्वेश्चन थे। ये दस क्वेश्चन के अगर से आपको हैंड राइटिंग वाले सॉल्यूशन वाला कॉपी चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप उससे जुड़ जाइए, वहाँ पर मैं अपनी हैंड राइटिंग की नोट्स भी भेज दूँगा। तो दोस्तों ये टॉप दस ही क्वेश्चन हम डिस्कस कर पाए क्योंकि दोस्तों मेरे मोबाइल का उतना स्टोरेज नहीं है और दोस्तों यहाँ पर वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। मैं आपके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ समथिंग डेढ़ बजे के दोस्तों। तो दोस्तों बाकी के पाँच क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में मैं ला दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।